हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Welcome to WsCube Tech. मैं आशीष कुमार आज आप लोगों के लिए वीडियो लेके आया हूँ सेटिंग अप लैब का पहला वीडियो, जो कि है installing Kali Linux in virtual box. So यहाँ आज हम क्या सीखने वाले हैं, आज हम KALI LINUX को इंस्टॉल करना सीखेंगे। बेसिकली फ्रेंड्स, KALI LINUX जो है वो दो तरीकों से इंस्टॉल हो सकता है। पहला, हमारा जो कंप्यूटर है उसमें उसको डायरेक्ट इंस्टॉल कर देना। सेकंड होता है उसको किसी Virtual Box में इंस्टॉल करना। अब ये Virtual Box क्या है? Virtual Box बेसिकली एक ऐसी स्टोरेज बना देता है, कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जैसे कि हम क्लाउड में काम करते हैं वैसा ही कुछ ये भी काम करता है। ये लोकली एक ऐसा स्टोरेज सिस्टम बना देता है जहाँ पे सब कुछ वर्चुअली चलता है। तो इसमें हम एक साथ कई सारे ऑपरेटिंग सिस्टम चला सकते हैं किसी भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर। यानी अगर मैंने विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में ये Virtual Box वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है तो उस Virtual Box वाले सॉफ्टवेयर के अंदर मैं कई और ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकता हूँ। तो आज हम इसी तरीके से KALI LINUX को इंस्टॉल करेंगे। इसमें भी दो तरीके हैं Virtual Box में KALI LINUX को इंस्टॉल करने के, हम दोनों देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम चलेंगे ब्राउजर पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आज हम तीन चीज़ें डाउनलोड करने वाले हैं। सबसे पहले Virtual Box जो सॉफ्टवेयर है हमारा VMware Workstation, सेकंड चीज KALI LINUX की ISO फाइल, थर्ड जो है वो KALI LINUX का ही Virtual Box जो पहले से ही बना हुआ है, जो हमें उसके ऑफिशियल साइट पे मिलेगा। तो हम ये तीनों चीज़ें डाउनलोड करेंगे। सबसे पहले हम जो हमारा VMware Workstation है उसे डाउनलोड कर लेते हैं। तो हम गूगल पे लिखेंगे VMware Workstation and enter कर देंगे। तो यहाँ जो इसकी ऑफिशियल साइट है वो फर्स्ट नंबर पे आ रही है, उसमें हम जाएंगे एंड यहाँ जाके हम स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे तो हमें डाउनलोड करने का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे अपन देख पा रहे हैं कि ट्राई वर्कस्टेशन 19 प्रो जो लेटेस्ट वर्जन है प्रोफेशनल, अपन उस पर ट्राई को जो है एक बार ट्राई को डाउनलोड कर देंगे, ट्राई वर्जन को, एंड देन उसके बाद उसे एक्टिवेट कर देंगे सीरियल की के जरिए। सो यहाँ पे friends basically download for Windows पे क्लिक करेंगे अगर आप विंडोज़ के लिए डाउनलोड करें, डाउनलोड फॉर लाइनक्स अगर आप लाइनक्स के लिए डाउनलोड करें। तो हम विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में Virtual Box को डाउनलोड कर रहे हैं, तो यहाँ डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ नीचे डाउनलोड स्टार्ट हो गया है। मैं इसको यहाँ पे क्लोज कर रहा हूँ बिकॉज मेरे पास पहले से फाइल डाउनलोडेड है। नेक्स्ट फाइल जो हमें डाउनलोड करनी है हम पहले उसे डाउनलोड कर लेते हैं। सो, अब हमें डाउनलोड करना है KALI LINUX की ISO फाइल। उसके लिए हम KALI LINUX की साइट पे जाएंगे, डाउनलोड्स पे जाएंगे एंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ KALI LINUX के अलग अलग जो वर्जन है, जो अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स है जो अलग अलग काम करेंगे, वो यहाँ पे सब अपन को दिख रहे हैं। लाइक एक इंस्टॉलर है, एक लाइव है और एक नेट इंस्टॉलर है। सो ये जो इंस्टॉलर है हमें यही फाइल चाहिए, यही फाइल हमारे लिए ज़रूरी है। तो यहाँ तो आप चाहो तो इसे टॉरेंट से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप इस पर डायरेक्ट क्लिक करके इसको यहाँ से ब्राउजर पे ही डाउनलोड कर सकते हैं। पहली फाइल तो हमें ये डाउनलोड करनी है तो ठीक है, इसे डाउनलोड पे लगा देते हैं। ओके, तो यहाँ डाउनलोड स्टार्ट हो गया है डायरेक्ट क्लिक पे। मैं इसको भी कैंसिल कर रहा हूँ बिकॉज ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है। नेक्स्ट जो फाइल है जो हमें डाउनलोड करनी है वो बेसिकली है KALI LINUX की वर्चुअल मशीन की फाइल, जो कि इसकी ऑफिशियल साइट पे हमें मिल रही है। तो हम ऑफेंसिव सिक्योरिटी की वर्चुअल मशीन में जाएंगे।
एंड उस यूआरएल के ज़रिए हम यहाँ पे पहुँचे हैं जहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि KALI LINUX की वर्चुअल मशीन की जो फाइल्स हैं वो हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें दो फाइल्स हैं, एक 64 बिट एक 32 बिट। अगर आपका सिस्टम जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो आपका कंप्यूटर है, वो अगर 32 बिट है तो आप 32 बिट फाइल डाउनलोड करिएगा, अगर 64 बिट है तो 64 बिट फाइल डाउनलोड करिएगा। तो मेरा 64 है तो मैं 64 पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ डाउनलोड स्टार्ट हो गया है, देख रहे हैं आप 2.4 जीबी का ये है डाउनलोड बेसिकली फाइल है। तो यहाँ मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ बिकॉज ये भी मेरे पास डाउनलोडेड है। ये तीनों फाइल्स डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स हमारा जो प्रोसेस है वो चालू होगा, जिसके अंदर हम Virtual Box के अंदर KALI LINUX को इंस्टॉल करेंगे। नाउ KALI LINUX को इंस्टॉल करने के दो तरीके हैं। पहला कि मैं पूरा मैनुअल प्रोसेस फॉलो करूं KALI LINUX को इंस्टॉल करने का, Virtual Box के अंदर ही कह रहा हूं फ्रेंड्स, Virtual Box के अंदर दो तरीके हैं। पहला मैं पूरा मैनुअल प्रोसेस फॉलो करूं, सेकंड प्रोसेस जो है बेसिकली उसके अंदर मैं ये जो वर्चुअल मशीन मैंने डाउनलोड करी थी KALI LINUX के ऑफिशियल साइट से, इसी वर्चुअल मशीन को वहाँ पे इंपोर्ट कर लूँ। सो ये दो ऑप्शन है, तो आइए इसे देखते हैं। तो फ्रेंड्स आपकी ये जो वर्चुअल मशीन आपने डाउनलोड करी थी उस पर आप डबल क्लिक करेंगे, उसे इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है बहुत ईजी सा है, आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करना है, इंस्टॉल हो जाएगा। एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा VMware वर्कस्टेशन पड़ा है, इसको बेसिकली हम इंस्टॉलेशन प्रोसेस हल्का सा स्टार्ट कर रहे हैं, उसके बाद मैं क्लोज कर दूंगा बिकॉज मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। ओके, सो यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे एंड यहाँ पे क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो ये मुझसे पूछ रहा है क्या आप रिपेयर करना चाहते हैं या क्या करना चाहते हैं। सो, फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ, आपको बस नेक्स्ट नेक्स्ट प्रोसीजर को फॉलो करना है एंड देन उसे फिनिश कर देना है। जैसे ही आप फिनिश करेंगे तो आपके सामने ये जो हमारा, जैसे आप फिनिश करेंगे तो आपके सामने Virtual Box का जो आइकन है वो आ जाएगा। जैसे आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो आपसे सीरियल की मांगेगा। सीरियल की मैं आपको बता देता हूँ, आपको बेसिकली साइट पे जाना है, गूगल पे ही जाके आपको लिखना है VMware वर्कस्टेशन 16, जो हमारा वर्जन था 16 pro professional. So VMware 16 pro license की लिख के आप एंटर कर देंगे। जो आपके पास पहली यूआरएल आ रही है, जो पहला लिंक आ रहा है, वहाँ पे आपको बेसिकली इसके सीरियल कीज मिल जाएंगे। आप सीरियल कीज कॉपी करके, कोई भी एक कॉपी करके वहाँ अप्लाई करके देख लीजिएगा, आपका जो सॉफ्टवेयर है, आपका जो VMware Virtual Box है वो एक्टिवेट हो जाएगा। सो, ये सीरियल की VMware वर्कस्टेशन में आप जहाँ मांग रहा है वहाँ आप एंटर कर दीजिएगा तो आपका Virtual Box एक्टिवेट हो जाएगा। तो ऐसा दिखेगा आपका VMware वर्कस्टेशन, ये जो है सॉफ्टवेयर आपका ऐसा दिखेगा। जहाँ पे ये जो ऑप्शंस आ रहे हैं ये इस टैब के जरिए आ रहे हैं, अगर नहीं दिख रहे हैं आपको तो आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको शो होने लग जाएंगे। नेक्स्ट जो आपके पास तीन ऑप्शंस आ रहे हैं, create a virtual machine, open a virtual machine and connect to a remote server. So फिलहाल हम यहाँ पे दो तरीकों से इंस्टॉल करने वाले हैं। पहला तरीका जो हमारा था जो कि बहुत ज़्यादा ईजी है, जिसमें हमें बस उस वर्चुअल मशीन की जो फाइल है, जो KALI LINUX की Virtual Box है, उस बॉक्स को यहाँ पे इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए हम करेंगे ओपन अ वर्चुअल मशीन, हम क्रिएट नहीं करेंगे, हम बस ओपन करेंगे। एंड यहाँ पे वो जो डाउनलोडेड फाइल थी हमारी, हम उसे सिलेक्ट करेंगे।
ये जो फाइल आप डाउनलोड करेंगे इसको आपको एक्सट्रैक्ट करना होगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट जिप फाइल आएगी, तो आप एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसको ऐसा देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो वी एम एक्स फाइल है यही वो फाइल है जिसको मुझे इंपोर्ट करना है। सो मैं इस पर क्लिक करके ओपन पे क्लिक करूँगा एंड देन यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ जो काली मशीन थी, जो हमारी Virtual Box था, वो इंपोर्ट हो चुका है। तो हमें बस power on this virtual machine पर क्लिक करना है। उससे पहले अगर आपको इसकी कुछ सेटिंग्स चेंज करनी है तो आप कर सकते हैं। आपको एडिट वर्चुअल मशीन सेटिंग्स पे क्लिक करना है एंड आप देख सकते हैं कि ये कितना रैम प्रोवाइड कर रहा है, कितनी हार्ड डिस्क और क्या क्या प्रोवाइड कर रहा है। तो हम रैम थोड़ी बढ़ा देते हैं बिकॉज मेरे सिस्टम में आठ जी बी रैम है, तो मैं इसको फोर जी बी या फाइव जी बी के आसपास रैम प्रोवाइड कर सकता हूँ ईजीली। प्रोसेसर है, प्रोसेसर हम नहीं छेड़ेंगे। हार्ड डिस्क जो इसकी है, ओके, प्रोसेसर में हम ऐसा करेंगे बेसिकली कि इसको वन दे देंगे कोर प्रोसेसर को एंड हार्ड डिस्क जो इसकी है एटी जी बी, मैनुअल बहुत है, मिनिमम एटी जी बी काफ़ी होती है। नेटवर्क अडेप्टर हम नहीं छेड़ेंगे। यूएसबी कंट्रोलर यहाँ पे एक ऑप्शन टिक है show all USB input devices. अगर आप चाहते हैं कि आपने जो पेन ड्राइव या जो भी सिस्टम यहाँ से कंप्यूटर से कनेक्ट करा है वो आपकी Virtual Box में शो हो, तो ही आप इस शो ऑल यूएसबी ऑप्शन को टिक करिएगा। अगर आप नहीं चाहते हैं कि कोई भी डिवाइस आपके वर्चुअल मशीन से कनेक्ट हो सके तो आप इसको अनटिक कर दीजिएगा। साउंड कार्ड बाय डिफॉल्ट सही है, आपको नहीं छेड़ना है। डिस्प्ले बाय डिफॉल्ट सही है, आपको नहीं छेड़ना है। देन ओके प्रेस कर देना है। और क्योंकि सारी सेटिंग्स अब अपडेट हो चुकी है तो आपको power on this virtual machine पर क्लिक करना है। जैसे आप पावर ऑन पर क्लिक करेंगे ये वर्चुअल मशीन जो है ये डायरेक्ट स्टार्ट हो जाएगी, आपको इस इंस्टॉलेशन की जरूरत नहीं है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। सो, एक और चीज़ का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि जैसे ही आप इसको स्टार्ट कर रहे थे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका आईडी पासवर्ड जो, जो कि काली इसका आईडी था एंड पासवर्ड भी काली ही था। सो, यहाँ पे हमसे जैसे ही आईडी पासवर्ड मांगेगा हम काली ही डालेंगे। ये जो काली मशीन की Virtual Box हमने डाउनलोड करी है काली के ऑफिशियल साइट से, इसका बाय डिफॉल्ट पासवर्ड काली ही रहता है एंड यूजर नेम भी काली ही रहता है। सो इसे हम लॉगिन कर रहे हैं एंड यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा जो काली मशीन थी ये प्रॉपरली इंस्टॉल हो गई है, ये हम इजीली देख सकते हैं, हमें कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। बट इसके आईडी पासवर्ड जो है वो भी हम चेंज कर सकते हैं, जो कि हम आगे देखेंगे। लेकिन अगर आप मैनुअल इंस्टॉल करना चाहते हैं KALI LINUX को Virtual Box के अंदर ही, तो उसका प्रोसेस अब हम फॉलो करेंगे। वो हम कैसे कर सकते हैं, मैं इसको पावर ऑफ कर देता हूँ। सो हम क्लिक करेंगे create a new virtual machine पे। इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही हमारे सामने जो टैब खुला है जहां हमें दिखा रहा है कि रिकमेंडेड ऑप्शन जो है उसी पे सिलेक्ट करिए। सो हमें जो रिकमेंड हो रहा है ऑप्शन हम उसी पे सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे हम जो आईएसओ फाइल है उसे सिलेक्ट करेंगे। तो इंस्टॉल डिस्क इमेज फाइल जो कि आईएसओ फाइल मांग रहा है उसको हम टिक करेंगे एंड देन ब्राउज में जाके हमने जो KALI LINUX की अभी अभी फाइल डाउनलोड करी थी, आईएसओ फाइल डाउनलोड करी थी, उसकी लोकेशन पे जाके उस फाइल को सिलेक्ट करेंगे, जो कि डाउनलोड्स में यहाँ पड़ी है। सो ये हमारी KALI LINUX का इंस्टॉलर जो अभी अभी हमने डाउनलोड करा था आईएसओ फाइल, उसको सिलेक्ट कर लेंगे। देन हम नेक्स्ट करेंगे एंड यहाँ हमसे पूछ रहा है कि ये जो हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर रहे हैं, यानी ये जो हम Virtual Box बना रहे हैं, ये कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम का है, उसका क्या वर्जन होगा। तो हम लाइनक्स पे जाएंगे और लाइनक्स पे क्योंकि यहाँ पे कहीं KALI LINUX आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा, तो हम क्या करेंगे, अदर लाइनक्स में अगर आपका सिस्टम 64 बिट है तो 64 सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज हम ये नॉर्मल जो कर्नल है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अदर लाइनक्स 5 है 64 बिट सिलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आपके 5.x नहीं लिखा हुआ आ रहा है, 3.x ही आ रहा है, तो अभी आप 64 बिट वर्जन सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कोई इशू नहीं होगा। देन हम नेक्स्ट करेंगे एंड यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि ये जो वर्चुअल मशीन हम क्रिएट कर रहे हैं, ये जो Virtual Box क्रिएट कर रहे हैं, इसका नाम क्या रखें। तो हम इसका नाम रख देते हैं W S cube, okay. And यहाँ इसकी लोकेशन पूछ रहा है नीचे कि किस लोकेशन पे इस Virtual Box को आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। मान लीजिए आपने अपने इस Virtual Box को 80 या 100 जीबी की स्टोरेज दी है, तो अगर आपने इसको 100 जीबी की स्टोरेज प्रोवाइड करी है तो आपको इसको एक ऐसी डिस्क में रखना पड़ेगा जहाँ पे 100 जीबी खाली हो, और वहाँ पे अगर 100 जीबी फिल भी हो जाए तो उससे आपके सिस्टम को फर्क ना पड़े। लाइक अगर आप सी ड्राइव जो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड है उसी में रखते हैं तो आपकी सी ड्राइव जल्दी भर जाएगी और आपका विंडोज सिस्टम हैंग होगा। तो उस केस में आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसको किसी भी डायरेक्टरी में किसी भी जगह पे इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ ब्राउज पे क्लिक करेंगे, आपको जो भी लोकेशन सही लगती है वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं बाय डिफॉल्ट फिलहाल इसे सी ड्राइव में ही इंस्टॉल कर रहा हूँ। सो नेक्स्ट कर देते हैं। एंड यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि इस हार्ड डिस्क, ये जो वर्चुअल डिस्क हम बना रहे हैं, इसको हम कितनी स्टोरेज देना चाहते हैं। तो यहाँ हम इसे दे रहे हैं मिनिमम एटी जी बी। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एटी जी बी दें, जस्ट बिकॉज हम काफ़ी सारे टूल्स और इंस्टॉल करने वाले हैं तो मिनिमम 80 की तो रिक्वायरमेंट होगी, उससे ज़्यादा आप 100 टू 150 जी बी ईजिली दे सकते हैं। सो एटी जी बी दे के मैं यहाँ पे ऊपर अपर जो ऑप्शन था store virtual disk as a single file, इसको टिक करूँगा, बिकॉज मैं नहीं चाहता कि इस वर्चुअल मशीन की अलग अलग फाइल्स बने जिसमें से अगर कभी भी कोई फाइल गलती से डिलीट हो गई तो ये मेरे को एरर प्रोवाइड करेगी। सो मैं यहाँ पे store virtual disk as a single file करूँगा, यानी सारी फाइल्स एक ही फाइल में कंप्रेस होके इंस्टॉल हो जाएगी। नेक्स्ट जो है मुझसे कस्टमाइज हार्डवेयर करने को कह रहा है, तो हाँ मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे जो कस्टमाइजेशन है वो मैं सही से सेट करूँगा। जैसे कि रैम है, अगर मेरे पास आठ जी बी है तो मैं इसको पाँच जी बी तक प्रोवाइड कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे साढ़े चार जी बी फिलहाल इसे प्रोवाइड कर रहा हूँ। प्रोसेसर जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट सही है। नेटवर्क अडेप्टर नेट ही रखिएगा। यूएसबी कंट्रोलर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप चाहते हैं कि आप जो अपनी यूएसबी प्लगइन लगा रहे हैं, आप अपनी पेन ड्राइव या कोई भी सीडी ड्राइवर डाल रहे हैं, अगर आप चाहते हैं कि वो आपकी काली मशीन में शो हो, आपको काली मशीन में यूज़ करना है, तो ही आप इस ऑप्शन को टिक करिएगा। अगर आप नहीं चाहते कि कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस आपके Virtual Box से कनेक्ट करे तो इस ऑप्शन को टिक मत करिएगा। सो, मैं इसे अभी टिक नहीं कर रहा हूँ बिकॉज मेरे को नीडेड नहीं है। प्रिंटर चाहते हैं तो ऐड कर लीजिएगा कोई, अदरवाइज डिस्प्ले सेटिंग सही है, मेरे को नहीं छेड़ना। देन क्लोज करके मैं फिनिश कर दूंगा।
सो, आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ डब्ल्यू एस क्यूब नाम से एक टैब ऐड हो गया है जो कि हमारी काली मशीन का है, जिसका हमने अभी अभी Virtual Box बनाया है। अब नेक्स्ट प्रोसेस आता है इसके इंस्टॉलेशन का। फिलहाल अभी एक Virtual Box बना है, बस बस एक वर्चुअल स्टोरेज बनी है। नाउ हम इसे इंस्टॉल करेंगे। सो, यहाँ पे हम ग्राफिकली इंस्टॉल दिखा रहा है हमें ऑप्शन में, इंस्टॉल दिखा रहा है, एडवांस ऑप्शंस दिखा रहा है और कुछ और ऑप्शंस दिखा रहा है। बेसिकली हम ग्राफिकल इंस्टॉल पे ही क्लिक करेंगे ताकि हम ग्राफिकली इजीली इंस्टॉल कर सके। अगर हम सेकंड ऑप्शन इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं तो हमें कमांड लाइन के जरिए इंस्टॉल करना पड़ेगा। और जो थर्ड ऑप्शन है जहाँ पे एडवांस ऑप्शंस दिखा रहा है, उस ऑप्शंस में जाने के बाद अगर मेरे को कोई प्रॉब्लम आ रही है इंस्टॉलेशन में या फिर कुछ चीज़ करप्ट हुई है तो उसे रिस्टोर करने में हमारी हेल्प करेगा। और कुछ अदर ऑप्शंस भी है, लाइक ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल ऑटोमेटेड इंस्टॉल है जो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर देगा, और ऐसे कुछ अलग अलग फंक्शंस है। सो मैं बैक आ जाता हूँ एंड ग्राफिकल इंस्टॉल पे जाऊँगा मैं। ओके, यहाँ पे लैंग्वेज में मैं इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट कर दूंगा एंड कंट्री में इंडिया। जो कीबोर्ड की लैंग्वेज है वो बाय डिफ़ॉल्ट अमेरिकन इंग्लिश सही है। सो बेसिकली यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन मीडिया को रीड कर रहा है, उसकी फाइल्स डाउनलोड कर रहा है और जो भी फाइल्स या लाइब्रेरीज इस इंस्टॉलेशन में ज़रूरत है उन सबको ये इंस्टॉल या डाउनलोड कर रहा है। अब यहाँ पे ये जो डिटेक्ट नेटवर्क हार्डवेयर है ये क्या कर रहा है, ये जो हमारे जहाँ से भी नेट ऑन है फिलहाल इथरनेट केबल के जरिए हो, वाईफाई स्टिक के जरिए हो, ये उसके जरिए नेट को कॉन्फ़िगर कर रहा है और कनेक्ट कर रहा है ताकि जो सॉफ्टवेयर जिसे डाउनलोड करना है वो इजीली कर सके। यहाँ पे अब फ्रेंड्स ये ध्यान रखने वाली बात है, यहाँ पे मुझसे होस्ट नेम पूछ रहा है तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा बाय डिफ़ॉल्ट काली लिखा हुआ आ जाएगा, बट कभी भी बाय डिफ़ॉल्ट जो काली है उसको मत रखिएगा, बिकॉज होता क्या है जब हम किसी सिस्टम की स्कैनिंग कर रहे होते हैं तो उसकी लॉग्स फाइल में ये होस्ट नेम रिकॉर्ड हो जाता है, और अगर हम नहीं चाहते हैं कि कोई हमें देखे या हम मिल जाए किसी को भी इजीली, अनोनिमस ना रहें, अनोनिमस अगर हम रहना चाहते हैं तो उस केस में हम यहाँ काली ना लिख के विंडोज़ लिखेंगे, जिससे क्या होगा कि अगर वहाँ लॉग्स फाइल रिकॉर्ड भी हो रही है तो वहाँ काली ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं दिखेगा, वहाँ काली होस्ट नेम नहीं दिखेगा, वहाँ विंडोज़ दिखेगा। तो जो शक के नज़रिए में जो लोग आते हैं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगर किसी ने कोई क्राइम करा है, अगर किसी साइट पे कोई अटैक हुआ है, तो जो साइबर लॉज वाले होते हैं वो क्या करेंगे, वो लॉग्स फाइल रीड करेंगे, और जब लॉग्स फाइल रीड करेंगे तो कुछ ऐसी टर्म्स ढूंढने की कोशिश करी जा सकता है कि ये भाई पर्सन जो है ये सच्ची में कल्प्रिट है कि नहीं है। तो यहाँ पे हम विंडोज़ लिखेंगे ताकि किसी भी लॉग फाइल में किसी भी जगह पे, या अनोनिमस रहने के कुछ पॉइंट्स है जो आपको सब जगह नहीं मिलेंगे, होस्ट नेम के अंदर आप विंडोज़ रखिए तो बेस्ट है। Then continue, then domain name हमसे पूछ रहा है जिसको हम बाय डिफॉल्ट ऐसे ही रखेंगे, नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे हमसे यूजर नेम पूछ रहा है तो हम डब्ल्यू एस क्यूब रख देते हैं इसका यूजर नेम, एंड पासवर्ड पूछ रहा है, एक पासवर्ड डाल देता हूँ मैं।
सो, फिलहाल ये जितने भी डिस्क हैं मेरे इसमें, जितने भी डिवाइसेस या डिस्क बना रखे हैं मैंने, पार्टीशंस बना रखे हैं, उन सबको रीड करेगा और मुझसे पूछेगा कि मैं इंस्टॉलेशन कहाँ करना चाहता हूँ। तो जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं हमारे पास चार ऑप्शन आ रहे हैं, guided use entire disk, use entire disk, setup LVM, guided use entire disk and setup encryption LVM and manual. So ये जो थर्ड ऑप्शन है ये इंक्रिप्शन प्रोवाइड करने में मदद करता है। अगर हम चाहते हैं कि हम जो KALI LINUX इंस्टॉल कर रहे हैं वो इंक्रिप्टेड हो तो हम वो भी कर सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ये हमें करना चाहिए। फिलहाल अभी मैं नहीं कर रहा हूँ। और एक और ऑप्शन जो लास्ट में मैनुअल है ये तब यूज़ में आएगा जब हम KALI LINUX को एक सिस्टम में इंस्टॉल कर रहे होंगे, किसी Virtual Box में इंस्टॉल नहीं कर रहे होंगे, जो कि हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा जिसमें हम देखेंगे KALI LINUX को हम कैसे एक सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, तब हम इस मैनुअल ऑप्शन को यूज़ में लेंगे। फिलहाल हमारे पास एक ही पार्टीशन है, एक ही डिस्क हमने वर्चुअल हार्ड डिस्क बनाई है, हम चाहते हैं उसमें प्रॉपरली काली ही इंस्टॉल हो, तो हम गाइडेड यूज एंटायर डिस्क करेंगे, यानी जो हमने पूरी डिस्क बनाई है एटी जी बी की उसी में KALI LINUX इंस्टॉल हो। देन कंटिन्यू. देन यहाँ पे ये जो वर्चुअल हार्ड डिस्क हमने बनाई थी वो हमें शो कर रहा है, तो हम इसे सिलेक्ट कर लेंगे एंड कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ तीन ऑप्शंस और आ रहे हैं कि all file in one partition, यानी ये मेरे को बोल रहा है कि आप क्या चाहते हैं, जितनी भी फाइल्स है वो एक ही पार्टीशन में स्टोर हो या फिर वो अलग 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 पार्टीशंस में हो जिसमें हमें सेट करना पड़ेगा। तो हम रिकमेंड ऑप्शन जो हमें है उसी को ही सिलेक्ट करेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारी वर्चुअल हार्ड डिस्क थी उसमें ऑटोमेटिकली पार्टीशंस क्रिएट हो गए हैं, जो KALI LINUX के इंस्टॉलेशन में ज़रूरी है। उसके बाद हम हमें बस फिनिश करना है इसको, finish partition and write changes to disk, इस पर हम कंटिन्यू कर देंगे। एंड हमसे यहाँ पूछ रहा है क्या आप डिस्क में चेंजेस करना चाहते हैं, जो आपने चेंजेस किए हैं बेसिकली क्या आप उन्हें लिखना राइट करना चाहते हैं, यानी क्या अब हम इस प्रोसेस को स्टार्ट करें। सो देन यस. सो अब जो हमारा जो वर्चुअल हार्ड डिस्क बनी थी उसके जो पार्टीशंस हमने बनाए थे वो इस पर राइट हो रहे हैं। पहले ये फॉर्मेट होगा, देन इस पर वो सारे पार्टीशंस राइट होना स्टार्ट हो जाएंगे। एंड फ्रेंड्स अब यहाँ पे जितने भी लाइब्रेरीज है, जितने भी सॉफ्टवेयर है, धीरे धीरे उनके इंस्टॉलेशन का प्रोसेस चालू हो जाएगा। तो ये यहाँ पे बेसिकली सारी लाइब्रेरीज को इंस्टॉल कर रहा है। इस प्रोसेस में टाइम लगेगा तो मैं थोड़ी देर के लिए स्किप कर देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शंस हाईलाइट होके आए हैं उसमें हमसे ये पूछा जा रहा है कि आप कौन सा इन्वायरमेंट KALI LINUX के साथ में इंस्टॉल करना चाहते हैं और कौन कौन से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं। बाय डिफॉल्ट जो KALI LINUX के साथ आता है वो ये XFCE ही काली डेस्कटॉप इन्वायरमेंट है, तो ये बाय डिफॉल्ट KALI LINUX में आता ही आता है। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जीनोम जो है उसको इंस्टॉल करें, बिकॉज वो बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है और बहुत अच्छे से काम करता है। सो जीनोम पे भी हम टिक कर देंगे। एंड यहाँ पे जो टॉप टेन टूल्स लिखा हुआ आ रहा है, अगर आप चाहें तो इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं फिलहाल नहीं करूंगा बिकॉज सेटिंग अप लैब्स में हम कुछ और वीडियोस आगे देखने वाले हैं जहाँ पे हम अपने हिसाब से जो जो टूल्स रिक्वायर्ड है वो ही इंस्टॉल करेंगे। सो मैं इसको अनटिक कर रहा हूँ, अगर आप चाहें तो टिक कर सकते हैं एंड देन कंटिन्यू करेंगे हम।
सो, यहाँ पे बेसिकली जितने भी टूल्स थे जो हमने ऑप्शन सिलेक्ट करे उनके बेसिस पे ये सारे टूल्स को इंस्टॉल कर रहा है। तो फ्रेंड्स अब हमें यहाँ पूछ रहा है कि install the G R U B boot loader, तो ये G R U B boot loader को ऐड करना है कि नहीं करना है ये हमसे पूछ रहा है। इसको हम ऐड करेंगे ताकि हमारा जो बूटिंग है वो ईजिली हो जाए। यहाँ पे हमसे पूछेगा उस पार्टीशन का नाम जहाँ पे हमने काली इंस्टॉल करा है, तो हम उसको सिलेक्ट करेंगे एंड कंटिन्यू करेंगे। एंड यहाँ पे जो फिनिशिंग टच है वो दिया जा रहा है, बाकी कुछ लाइब्रेरीज को अपडेट करा जा रहा है, कुछ छोटी मोटी ग्रुप को ऐड करा जा रहा है। ये सारे काम अब यहाँ पे हो रहे हैं। इंस्टॉलेशन बस कंप्लीट होने ही वाला है यहाँ पे। सो स्टूडेंट्स यहाँ हमारा जो इंस्टॉलेशन है कंप्लीट हो चुका है, हमें बस कंटिन्यू करना है एंड फिनिशिंग टच देके ये उसको रिबूट कर देगा। सो, यहाँ आप देख पा रहे हो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो गया। हम एक बार स्टार्ट कर देते हैं। जो आईडी पासवर्ड हमने रखा था यूजर नेम का वो हम डाल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा यूजर आ गया है, यहाँ पे हमें बस एंटर करना है। जो अपना पासवर्ड था, जो आपने पासवर्ड रखा था वो पासवर्ड डाल दीजिएगा। एंड यहाँ पे जो हमारा KALI LINUX है ये कंप्लीट इंस्टॉल हो गया है, ये स्टार्ट भी हो गया, आप देख सकते हैं। सो, ये था फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो जहाँ पे हमने इंस्टॉलेशन ऑफ KALI LINUX देखा है, कितने तरीके से KALI LINUX को एक Virtual Box में इंस्टॉल कर सकते हैं ये देखा है। सो, कल मैं आप सभी के लिए सेटिंग अप लैब का एक नया वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसके अंदर हम अनोनिमस सेटिंग्स देखेंगे। हम ये देखेंगे कि हम कितने तरीके से अपने आप को सिक्योर रख सकते हैं। तब तक के लिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.